जय हिंद दोस्तों, मैं जितेंद्र आपके अपने YouTube channel JIT MTech में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि थंबनेल में आप लोग देख रहे हैं कि इसरो की फिर से एक बार वैकेंसी आ गई है और ये वैकेंसी इसरो की चौथी वैकेंसी है। सोच लीजिए तो कितनी अच्छी खबर है, क्योंकि आप लोग एक बार तैयारी करेंगे और चार चार इसरो का एग्जाम एक ही समय में दे लेंगे। वही दो तीन एक तीन चार महीने के अंदर। यही वैकेंसी छः महीने चार महीने के अंतर पर आती तो आपको बार बार प्रिपरेशन करनी पड़ती, क्योंकि इनका सिलेबस सेम है। तो इस बार आई है LPSC। LPSC मतलब होता है liquid propulsion systems center, ठीक, और इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का एक डिपार्टमेंट है, ठीक। इसके पहले कहाँ से आई थी ये भी जान लीजिए। पहली वैकेंसी आई थी आईपीआरसी से, दूसरी आई थी सतीश धवन एसडीएससी से, तीसरी आई थी वीएसएससी विक्रम साराभाई स्पेस से, और चौथी आई है LPSC से। तो आइए हम लोग चलते हैं कि देखते हैं कहाँ कैसे वैकेंसी देखेंगे। तो आते हैं हम लोग गूगल के होम पेज पे और यहाँ लिखते हैं W W dot L P S C dot G O V dot in, ये इसकी होम साइट है। और इस पर जब क्लिक करेंगे तो ये पहला ही पेज से हम लोग यहाँ पहले लिंक पे क्लिक करेंगे और हमारे ये LPSC का होम पेज खुल जाएगा, ठीक। तो होम पेज खुल जाएगा तो आप लोग कहाँ से देखेंगे, तो ये देखिए लेटेस्ट इवेंट्स में यहाँ भी देख सकते हैं और यहाँ नीचे रिक्रूटमेंट में भी देख सकते हैं। तो लेटेस्ट इवेंट में आते हैं हम लोग, यहाँ दिया है ये जो नोटिस आई है, ये क्लिक करते हैं व्यू डिटेल जो एडवर्टाइजमेंट आया है तो इसका हम डिटेल देखते हैं। ये यहाँ क्लिक करते हैं, देखते हैं खुल जाता है ये आगे। देख लीजिए टेक्निकल असिस्टेंट आया है, कुछ पोस्ट आई हैं, फोटोग्राफी, मैकेनिकल, ऑटोमोबाइल, सिविल, और उसके बाद टेक्निकल असिस्टेंट जो होता है वो डिप्लोमा वालों के लिए होता है, और ये टेक्नीशियन भी ये आईटीआई वालों के लिए होता है, सारी पोस्टें, ठीक। तो यहाँ हम एडवर्टाइजमेंट डिटेल पर क्लिक करेंगे तो देखते हैं कि ये डाउनलोड मांग रहा है और डाउनलोड करेंगे तो ये देखो पोस्ट खुल गई, किसका, डिप्लोमा का। डिप्लोमा में देखें तो हम लोग इसमें पूरी डिटेल दिया है कि ये एडवर्टाइजमेंट कब आया है, तेरह तारीख को आ गया था। और इसमें देखते हैं फोटोग्राफी, मैकेनिकल और ऑटोमोबाइल, सिविल। तो फोटोग्राफी में एक, मैकेनिकल में आठ पोस्ट है और ऑटोमोबाइल में एक पोस्ट है, सिविल में ये सारी डिप्लोमा मांगते, थ्री ईयर डिप्लोमा। और इसके आयु सीमा पैंतीस साल मैक्सिमम है। उसके बाद जो एज का रिलैक्सेशन होता है सबको मिलेगा, ओबीसी तीन साल, एस सी एस टी चार साल। और इसका जो फॉर्म भरा जाएगा इसी साइट पे लिंक आएगी और उसी थ्रू भरना है। और ये सोलह तारीख से स्टार्ट होगा और तीस तारीख को भरा जाएगा। और बाकी इसमें कुछ नहीं डिटेल दिया है, यही तो बहुत गड़बड़ है कि कब कितना फीस लगेगी, कहाँ एग्जाम सेंटर है, ऐसा कुछ नहीं दिया है। और ये इस नौकरी में कितना पैसा मिलेगा ये भी दे दिया है, ठीक। चौवालीस हज़ार नौ सौ से डेढ़ लाख नियर अबाउट है। तो और आते हैं हम दूसरे वाले पे, आ, देखते हैं जो टेक्नीशियन बी की पोस्ट आई है उसमें कितनी पोस्टें हैं। तो देखते हैं, ये डाउनलोड कर लिए हमने और देखो यहाँ यहाँ भी वही सारी चीज़ें हैं, बस इसमें केवल पोस्ट देखना आपको। ये देखो mechanical auto electrical and electronics की एक पोस्ट आई है। पोस्टें बहुत कम आती हैं, लेकिन ऐसा नहीं, इसमें सिलेक्शन जो अच्छे बच्चे होते हैं बहुत जल्दी हो जाता है, क्योंकि इसमें केवल टेक्निकल पढ़ना होता है, थोड़ी मैथमेटिक्स थोड़ा साइंस आना चाहिए, ठीक। और ये फिटर की भी देखते हैं, मशीनिस्ट की दो पोस्ट आई है, एक अनरिजर्व और एक ओबीसी की है। और फिटर की पांच पोस्ट आई है, एक अनरिजर्व, एक ओबीसी, दो एससी और एक एसटी की आई है। हाँ, और इधर डीजल मैकेनिक की एक पोस्ट आई है, वो भी अनरिजर्व। वेल्डर की एक पोस्ट आई अनरिजर्व के। इलेक्ट्रो प्लेटर एक पोस्ट आई है। और इधर आते हैं एयर रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशनिंग वालों के लिए एक पोस्ट आई है, टर्नर की दो पोस्ट आई है, प्लम्बर की दो पोस्ट आई है। तो जिसकी अच्छी अच्छी तैयारी हो गई, सोच रहे होंगे पोस्ट कम है और ना फार्म डालें, तो ऐसे कई लोग सोचेंगे और फार्म नहीं डालेंगे, तो इसलिए आप फार्म पूरा फिल कर दीजिए। पैसे की बात नहीं, दो चार पाँच सौ जो लगेगा वो रिटर्निंग हो रहा है आपका फीस, तो ऐसा नहीं है। और एग्ज़ाम बात ये है कि एक ही तैयारी में आप एग्ज़ाम दे देंगे। ड्राफ्ट मैन का देखिए आइए, ये मैकेनिकल डीजल वालों के कौन सी ब्रांच होती है, ठीक। तो और इधर वाहन चलाने वालों का आते हैं जिसके पास हैवी मोटर व्हीकल का लाइसेंस हो, टेंथ पास मांगता है। तो ये सारी डिटेल हैं। और इसका वही फॉर्म जब भरा जाएगा तो सोलह से अभी स्टार्ट होगा, सोलह पाँच से और तीस पाँच तक भरा जाएगा, मतलब चौदह दिन तक लगभग भरा जाएगा। तो प्लीज़ आप लोग रेडी हो जाए। बस इसमें गलत बात ये किया है कि फ़ीस नहीं बताया कितना है और एग्ज़ाम सेंटर नहीं डिसाइड किया है, क्योंकि एग्ज़ाम सेंटर बहुत मायने रखता है कि अगर उधर लेगा तो एक एग्ज़ाम देने में दो तीन चार हज़ार खर्च हो जाते हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करिए, मित्रों के शेयर भी करिए इस इन्फॉर्मेशन के लिए। और इसी के साथ मैं वीडियो ख़त्म करता हूँ। जय हिंद।